जय श्री कृष्ण दोस्तों। दोस्तों, आज आपके हाथ में जो मोबाइल है उसमें आपके कई दोस्तों, कई रिश्तेदारों के नंबर हैं, परंतु प्रश्न है आपको इनमें से कितने नंबर याद हैं? शायद चार या पाँच, या हो सकता है किसी को दस नंबर याद हो। इसी प्रकार आप कितने ही लोगों से मिलते हो, शायद ही आपको इन सब का नाम याद रहता होगा। आपको कैसा लगे अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको सात सौ से आठ सौ पृष्ठ की किताब कुछ घंटों में ही पढ़कर उसके हर अक्षर को याद रखना है, तो ज्यादातर लोग तो इस पर विश्वास ही नहीं करेंगे, कहेंगे ये संभव ही नहीं, ये तो किसी सुपर हीरो की काल्पनिक शक्ति सा लगता है। हमें लगता है कि ये तो इंसानी शक्ति के परे की बात है। हाँ, आज ये हम सब असंभव समझते हैं, परंतु ये मुश्किल नहीं था Swami Vivekananda जी के लिए। और तो और Swami Vivekananda जी ही ऐसे महापुरुष नहीं थे, ऐसे कई लोगों ने इस अवस्था को प्राप्त किया, जैसे कि भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जी। इन्होंने अंग्रेजी की पूरी डिक्शनरी को एक बार पढ़ा था और उन्हें ये पूरा का पूरा शब्दकोश याद था। और vivekananda जी ने ऐसी स्मरण शक्ति को प्राप्त करने के लिए चार बातों का पालन किया था। इस वीडियो से हम जानेंगे swami ji की इस अद्भुत स्मरण शक्ति के पीछे का राज। और हाँ, आप भी Swami Vivekananda जी की बताई इन चार चीजों पर ध्यान दो तो आपकी भी स्मरण शक्ति बहुत अधिक बढ़ जाएगी। मैं ये नहीं कहता कि आप बिल्कुल वैसे ही बन जाएंगे, परंतु आपको इन चार चीजों से फायदा तो बहुत होगा। इस वीडियो में बताई बातें विद्यार्थियों के लिए तो वरदान है, क्योंकि वह एक बार का पढ़कर हमेशा के लिए याद रख पाएंगे। हाँ, इन सब के लिए आपको अभ्यास तो करना ही होगा, क्योंकि ये कोई जादुई या चमत्कारी चीजें नहीं हैं। मैं आपको Swami Vivekananda जी के जीवन काल से जुड़ी तीन घटनाएं बताता हूँ, जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आते हैं पहली घटना पर। ये तो सब जानते हैं Swami Vivekananda जी के बचपन का नाम था नरेंद्र नाथ। उन्नीस सौ अस्सी में नरेंद्र नाथ अर्थात Swami Vivekananda जी मेरठ गए। तब swami ji को कम ही लोग जानते थे। मेरठ में उनके साथ स्वामी अभेदानंदा भी थे। नरेंद्र बचपन से ही किताबें पढ़ने के शौकीन थे और उनका अधिक से अधिक समय किताबें पढ़ने में व्यतीत होता। swami ji हर रोज स्थानीय पुस्तकालय से एक पुस्तक लेते, फिर उसे पढ़ते और अगले दिन वापस भी कर देते। जो इस लाइब्रेरी की देखभाल करते थे वो ये मानने को तैयार ही नहीं थे कि swami ji सात सौ से आठ सौ पृष्ठ की किताब एक ही दिन में पढ़कर वापस कर देते हैं। उन्हें लगता था कि वह कुछ पढ़ ही नहीं रहे हैं, केवल दूसरों को प्रभावित करने का प्रयास कर रहे हैं। फिर एक दिन उन्होंने स्वामी अभेदानंद को अपना संदेह व्यक्त किया और अभेदानंद जी ने ये बात swami ji को बताई। ये सुनकर नरेंद्र नाथ लाइब्रेरियन के पास गए और उनसे विनम्रता के साथ बोले, श्रीमान जी, मैंने सभी पुस्तकों को ध्यान से पढ़ा है। यदि आपको कोई संदेह है तो जो पुस्तकें मैंने पढ़कर आपको लौटाई हैं, आप उनमें से कोई भी प्रश्न मुझसे पूछ सकते हैं। लाइब्रेरियन ने काफी समय लगाकर उनसे कई प्रश्न पूछे और नरेंद्रनाथ ने सभी प्रश्नों का सही उत्तर दिया। लाइब्रेरियन को बड़ा आश्चर्य हुआ। इसी प्रकार शरद चंद्र चक्रवर्ती, जो कि Swami Vivekananda जी के ही शिष्य थे, उन्होंने भी एक बार बताया था कि एक बार ब्रिटेनिका इंसाइक्लोपीडिया उनके मठ में मंगवाया गया। ये बारह बड़ी बड़ी किताबें थीं। तो शरद चंद्र जी स्वामी जी से बोले, ये पूरा का पूरा इंसाइक्लोपीडिया एक जीवन काल में पढ़ पाना असंभव है। शरद चंद्र ये नहीं जानते थे कि स्वामी जी ने पहले ही इसके दस वॉल्यूम पढ़ लिए हैं और वह अब ग्यारहवां वॉल्यूम पढ़ रहे हैं। स्वामी जी बोले, तुम दस वॉल्यूम में से कुछ भी मुझसे पूछ सकते हो। और जब शरद चंद्र चक्रवर्ती ने स्वामी जी से प्रश्न पूछे तो वह दंग रह गए। स्वामी जी हर प्रश्न का सही जवाब दे रहे थे। इतना ही नहीं, कई बार स्वामी जी ने बिल्कुल वही शब्द बोले जो किताब में लिखे हुए थे। मानो जैसे ये दस बड़े बड़े इंसाइक्लोपीडिया को स्वामी जी ने रट लिया हो। ये देखकर शरद चंद्र चक्रवर्ती जी चकरा गए। उनको जब समझ ही नहीं आया तो उन्होंने स्वामी जी से कहा, ये कैसे संभव है? ये तो इंसानी शक्ति के परे की बात है, आपने ये कैसे कर दिया? इस पर स्वामी जी बोले, ये संभव हो पाया है कड़े ब्रह्मचर्य के बल पर। इसके अलावा ऐसी स्मरण शक्ति के लिए स्वामी जी ने तीन और राज भी बताए थे। जब खेतड़ी के राजा अजीत सिंह ने एक बार देखा कि नरेंद्रनाथ पुस्तक को पढ़ते समय शुरू से अंत तक बहुत जल्दी उसके पन्ने पलटते थे, मानो स्वामी जी कोई खास विधि से किताब पढ़ते हों। स्वामी जी को ऐसा करते देख अजीत सिंह ने नरेंद्रनाथ से पूछा कि ये कैसे संभव है कि आप एक किताब को इतनी जल्दी पढ़कर समाप्त कर देते हो। अब नरेंद्रनाथ अर्थात स्वामी जी ने बताना शुरू किया कि वह बचपन से ही किताबें पढ़ते आ रहे हैं और जब वह एक शब्द पढ़ते हैं तो पूरा ध्यान उस एक शब्द पर लगा देते हैं। इसी प्रकार अगर कोई भी व्यक्ति अपनी एकाग्रता शक्ति बढ़ा ले और इसकी प्रैक्टिस करता जाए तो वह एक झलक में ही एक पृष्ठ पढ़ सकता है। स्वामी जी ने बताया, ऐसी शक्ति प्राप्त करने के लिए तीन चीजों की आवश्यकता है। पहला कंसिस्टेंसी, दूसरा प्रैक्टिस और तीसरा मेडिटेशन। हिंदी में कहूँ तो स्थिरता, यानी हर रोज पढ़ो, बीच में एक भी दिन छूट ना पाए। दूसरा अभ्यास, पढ़ते रहो, बार बार अभ्यास करो। तीसरा ध्यान मतलब मेडिटेशन, क्योंकि मेडिटेशन करने से व्यक्ति की एकाग्रता बढ़ती है। और हाँ, श्रीमद् भगवत गीता में ध्यान लगाने की जो विधि बताई गई है उसको जानने के लिए यहाँ पर क्लिक करें। इस वीडियो में ध्यान की उस विधि को बताया गया है जो स्वयं श्री कृष्ण ने श्रीमद् भगवत गीता में बताई थी। और इस वीडियो को हर उस विद्यार्थी के साथ शेयर करना ना भूलिए जिसको आप जिंदगी में सफल देखना चाहते हो। Hare Krishna.